सबसे बड़ी प्रॉब्लम इकोनॉमी के अंदर तब होती है जब आपके इंस्टीट्यूशंस एक्सेप्ट नहीं करते हैं कि हमने गलती की, ठीक है। आपका रघुराम राजन, बड़े बड़े इकोनॉमिस्ट कहते हैं कि भाई डिमोनेटाइजेशन की वजह से जो शॉक मिला है इकोनॉमी को, अभी तक हम उससे नहीं उभर पाए हैं। अभी उभर ही रहे थे कि ऊपर से दूसरा डंडा पड़ गया आपका कोविड लॉकडाउन का। और लॉकडाउन भी हमने नेशन वाइड दुनिया का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट लॉकडाउन लगाया। तो चाइना जहां से निकला था उन्होंने भी उतना स्ट्रॉन्ग लॉकडाउन नहीं बनाया, उन्होंने लोकलाइज्ड लॉकडाउन किए थे, हमने पूरा भारत को बंद कर दिया। उसके बावजूद आप देख रहे हैं कि इंडिया में कितने ज़्यादा केसेस हुए। अब ये है कि ऐसा ही सिस्टम क्या था पूरी इकोनॉमी में ना, अचानक से चाचा हैज़ अ थिंग, वो, वो बोलता है भाई, वो शाम को आता है आठ बजे, बोलता है कि आठ बजे, आठ तारीख को आठ बजे आठ मिनट पे ऐसा आठ घंटियाँ बजाकर हम पूरे आठ स्टेट्स को बंद कर देंगे, ठीक है। ये उसकी आदत है। अब मसला हो जाता है कि जब आप ऐसे अचानक से, अचानक से कोई डिसीजन लेते हैं, स्टॉक मार्केट आपका गिर जाता है उसकी वजह से। You know, आपको मालूम होगा एलॉन मस्क के एक ट्वीट से स्टॉक प्राइसेस का क्या हो जाता है, राइट। तो ऐसे ही आपकी पूरी गवर्नमेंट अचानक से शाम को आके बोलती है कि हम पाँच सौ और हज़ार के नोट्स बंद कर देंगे, ऐसा शॉक मिला इकोनॉमी को, ऐसी लेवल की डिमांड कम हो गई इकोनॉमी में, अभी तक नहीं उभर रहे वहां से। So the thing is government is ill informed, ठीक है ना, the present government it is ill informed. उनको समझ नहीं आ रहा कि you know, हमारे डिसीजंस कैसे होने चाहिए। इनफैक्ट अब मैं परसों रिपोर्ट पढ़ रहा था, लॉकडाउन इंपोज करने से पहले उन्होंने ना ही एन सी एम आर से पूछा, ना ही नीति आयोग से पूछा, जो बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशंस है किसी से भी सलाह नहीं ली गई थी before imposing the lockdown. And it is clearly seeing आपके बड़े-बड़े institutions not good for INDIAN ECONOMY. अब हम देखेंगे, क्योंकि जब भी इकोनॉमी में you know volatility होती है, जब भी इकोनॉमी आपको पता नहीं है, आपको, आपको सपोज आप स्पेक्यूलेट करते हो कि इकोनॉमी में कुछ भी हो सकता है, चाचा कभी भी कुछ भी कर सकता है, ठीक है, ऐसी सिचुएशन में आप इकोनॉमी में ग्रो नहीं कर सकते हो। आपको इकोनॉमी में स्टेबिलिटी चाहिए, ठीक है। वो स्टेबिलिटी रघुराम राजन ने लाई थी और उसके पीरियड में हमने कमाल की ग्रोथ देखी है इंडिया में। उसके बाद आपके नए नए टिंगू आए तो उसकी वजह से प्रॉब्लम्स हो गई। अब यहाँ पर FISCAL POLICY में दो तरीके की FISCAL POLICY है। अभी फॉर एग्जाम्पल हम रिसेशन में है, मेजॉरिटी सेक्टर्स डाउनफॉल में है, प्रोडक्शन कम हो गई है क्योंकि डिमांड नहीं है इकोनॉमी में। अब आपको डिमांड जनरेट करनी है, क्योंकि डिमांड जब होगी सप्लाई अपने आप आएगी, है ना। तो आप इकोनॉमी में डिमांड क्रिएट करना चाहते हो। अब डिमांड कैसे क्रिएट की जाए भाई, गवर्नमेंट को बोला जाता है कि खर्चा करो, ठीक है, ज़मीन खोद के कुछ बनाओ, कुछ सड़कें वड़के, कुछ हाईवे वाईवे बनाओ, जो करना है करो, कंस्ट्रक्शन में पैसा लगाओ। जहाँ जैसे मैंने आपको कंस्ट्रक्शन का एग्जाम्पल दिया था ना पाकिस्तान का, कैसे उन्होंने कंस्ट्रक्शन में पैसा लगाकर बाकी सेक्टर्स को भी ऊपर उठाया, बिल्कुल ऐसे ही आप खड्डे खोदो, स-, सड़कें तोड़ो, फिर, फिर, फिर से बनाओ, जो करना है करो, मगर आप पैसा खर्च करो, लोगों को एम्प्लॉय करो, लोगों के हाथ में पैसा आएगा, वो डिमांड करेंगे, जैसे ही डिमांड होगी सप्लाई अपने आप आएगी, प्रोडक्शन बढ़ेगी, और जब प्रोडक्शन बढ़ती है तो क्या बढ़ता है, जीडी, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, वही क्या होता है? नेशनल इनकम, ठीक है। तो ग्रोथ अगर चाहिए प्रोडक्शन बढ़ाओ, प्रोडक्शन कैसे बढ़ेगी? जब डिमांड होगी, ठीक है। तो डिमांड बढ़ानी है असल में। तो इन्होंने FISCAL POLICY में हम अब ऐसी सिचुएशन में, क्योंकि आपका सब डाउनफॉल चल रहा है, now you want to create the demand, तो सपोज गवर्नमेंट आ गई आत्मनिर्भर भारत के साथ, उन्होंने कहा कि हम 20 लाख करोड़ का खर्चा करेंगे इकोनॉमी में। ये 20 लाख करोड़ गवर्नमेंट खर्चा कर रही है। टोटल करेंसी इंडिया में 120 लाख करोड़ है, उसमें से 20 लाख करोड़ का एक्स्ट्रा फिस्कल स्टिमुलस दिया जा रहा है इकोनॉमी को। इसको हम कहते हैं you are pumping the money into the economy, ठीक है। आप मनी का इंजेक्शन कर रहे हो इकोनॉमी के अंदर, इसकी वजह से क्यों खर्चा जब होगा पैसा आएगा, डिमांड आएगी, सप्लाई बढ़ेगी, प्रोडक्शन बढ़ेगी। इसी की वजह से इसको हम कहते हैं फिस्कल स्टिमुलस देना। अब आपने कॉन्शियसली डिसाइड की कि मुझे फिस्कल स्टिमुलस देना है, यानी मुझे बहुत खर्चा करना है, है ना। अपने डिस्क्रिशन पे आपने डिसाइड किया कि मुझे खर्चा करना है because I want to take the economy out of the recession. ये होती है आपकी डिस्क्रिशनरी FISCAL POLICY, जहां पर आप खुद डिसाइड करते हो कि मुझे मेरी FISCAL POLICY कैसी बनानी है, ठीक है, मुझे ज़्यादा खर्चा करना है या मुझे कम खर्चा करना है, जो भी करना है। सपोज फॉर एग्जांपल, अभी तो रिसेशन की एग्जांपल मैंने दी, रिसेशन में हमेशा डिस्क्रिशनरी FISCAL POLICY किस लेवल की होती है? एक्सपेंशनरी FISCAL POLICY, जिसमें आप एक्सपेंडिचर को क्या करना चाहेंगे? एक्सपैंड। तो ये किसकी बात है? रिसेशन की। अब अगर इकोनॉमी में ग्रोथ अच्छी हो रही है, ग्रोथ के साथ हमेशा क्या आती है? इन्फ्लेशन। ये तो क्लियर कट है। कुजनेट्स कर्व ने कहा कि जैसी ग्रोथ होगी इन्फ्लेशन अपने आप आएगी, इनइक्वालिटी भी बढ़ेगी उससे। इनइक्वालिटी पे एक चीज़ मुझे याद आई, जनरली मुझे बताइए, अगर ग्रोथ हो रही है और उससे इनइक्वालिटी बढ़ती है, बिकॉज इकोनॉमी में जब भी जीडीपी बढ़ता है तो सबसे पहले कुछ कंपनीज की प्रोडक्शन के बढ़ाने की वजह से जीडीपी बढ़ता है। तो इकोनॉमी में जब भी ग्रोथ होती है, इकोनॉमी में रिच और पुअर के बीच में डिवाइड बढ़ता है, रिच और रिच हो जाता है और पुअर अपनी ही जगह पर रखता है, इससे रिच और पुअर का डिवाइड बढ़ता है। जब ग्रोथ होती है तो इनइक्वालिटी भी बढ़ती है, ठीक है ना। कुजनेट कर्व कुछ ऐसा होता है कि आपका जब ग्रोथ होती है, इकोनॉमिक ग्रोथ, इनइक्वालिटी भी उससे बढ़ती है। तो ग्रोथ बढ़ रही है, इनइक्वालिटी भी बढ़ रही है, फिर धीरे धीरे 100-200 साल के बाद ये नीचे आ जाती है। तो इंडिया में हम क्लियर कट देख रहे हैं, इंडिया में ग्रोथ जब हम बढ़ा रहे थे, यहाँ पर क्या बढ़ रही थी? इनइक्वालिटी। अब बताइए इनइक्वालिटी बढ़ना अच्छा है या बुरा? बुरा है ना। रिच और पुअर के बीच में डिवाइड बढ़ेगा तो क्या होगा इकोनॉमी में? नो, ये क्लियर कट देखा जाता है, इससे सोशियो इकोनॉमिक आउटकम्स खराब हो जाते हैं। जैसे इनइक्वालिटी बढ़ गई, रिच और पुअर के बीच में डिवाइड बढ़ गया, क्राइम बढ़ता है, ठीक है ना। आपकी इकोनॉमी में पॉवर्टी बढ़ती है, डेवलपमेंट कम हो जाती है, एजुकेशन कम हो जाती है, इनको हम कहते हैं सोशियो इकोनॉमिक आउटकम्स। तो जैसे ही इनइक्वालिटी होती है, सोशियो इकोनॉमिक आउटकम्स खराब हो जाते हैं, जैसे कि वेस्टर्न वर्ल्ड में हम देखते हैं। लेकिन इस साल का इकोनॉमिक सर्वे क्या बोलता है कि इंडिया में इनइक्वालिटी बहुत अच्छी है, ठीक है, इंडिया में इनइक्वालिटी, क्योंकि इकोनॉमिक सर्वे जब ये अब आ रहा है ना, तो they, they are all, they can not print a bad picture of India because they are influenced by the government. अब इकोनॉमी में इनइक्वालिटी, स्टार्च इनइक्वालिटी हो रही है। लॉकडाउन के अंदर अंबानी ने इतना पैसा कमाया कि वो टॉप 10 में आ गया, और हम यू नो 25% अनएम्प्लॉयमेंट में इंडिया में पड़े, पड़े हुए हैं। मेरा खुद जॉब चला गया लॉकडाउन की वजह से, वो अलग बात है, उसके बाद अच्छा जॉब मिला पर चला तो गया, अनएम्प्लॉय हो गया मैं। अब उसकी वजह से that was a voluntary unemployment, but still I got unemployed. Now यहाँ पर हम देख रहे हैं कि आपका रिच और पुअर के बीच में डिवाइड बढ़ गया, लेकिन इकोनॉमिक सर्वे कहता है कि ये इनइक्वालिटी जो हो रही है इंडिया में, ये अच्छी है इंडिया के लिए, ये होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद उसका अपनी रीजनिंग है क्यों होनी चाहिए। वो बोलते हैं कि जैसे चाइना में हुआ वो उनके लिए अच्छा हुआ तो हमारे लिए अच्छा होगा, सो वो अलग मामला है। तो इकोनॉमिक सर्वे तो don't believe in these government documents, ठीक है। इंडिपेंडेंट स्टडीज़ में ज़्यादा आपका, अ, ये बढ़ना चाहिए, लेकिन अगर गवर्नमेंट एग्जाम क्वालिफाई करना है तो गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट्स के हिसाब से ही चलना है। But to you know to make your own opinion, अपना ओपिनियन बनाने के लिए, अपनी आइडियोलॉजी बनाने के लिए गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट्स पे कभी भी डिपेंडेंट नहीं रहना चाहिए। अब हम देख रहे हैं इन्फ्लेशन हो रही है इकोनॉमी में, इन्फ्लेशन के लिए गवर्नमेंट क्या करेगी, एक्सपेंडिचर कम करेगी और रेवेन्यू बढ़ाएगी, टैक्सेस वैक्सेस बढ़ाएगी या जो भी करेगी। अकॉर्डिंगली क्या होगा, गवर्नमेंट में लोगों के पास कम पैसा रहेगा, कम पैसा यानी कम डिमांड, कम डिमांड यानी कम डिमांड पुल इन्फ्लेशन, तो प्राइसेस क्या आ जाएंगे नीचे। तो ये डिस्क्रिशनरी, अ, क्या है, FISCAL POLICY। दूसरा है built in FISCAL POLICY। Built in FISCAL POLICY में हम ऑटोमेटिक स्टेबलाइजर्स की बात करते हैं। और समझ आ रहा है या मैं बस ऐसे ही बोल रहा हूं? ऑटोमेटिक स्टेबलाइजर्स, <clears throat> ऑटोमेटिक स्टेबलाइजर्स। अब देखिए ऑटोमेटिक स्टेबलाइजर का क्या मतलब है। सिंपल, एक बहुत सिंपल एग्जांपल है। इसमें हम एक कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं, the concept of fiscal drag, the concept of fiscal drag. ये, अ, कॉपी में नहीं है, अ, ये वर्ड, अ, सॉरी नोट्स में नहीं है, but, uh, this is a very important concept, fiscal drag. Automatic FISCAL POLICY या बिल्ट इन FISCAL POLICY किसको कहते हैं? Built in FISCAL POLICY simply वो FISCAL POLICY है जिसके अंदर गवर्नमेंट डिस्क्रिशन पे अपनी पॉलिसी डिसाइड नहीं करती, बल्कि वो पॉलिसी ऑटोमेटिकली खुद डिसाइड हो जाती है। यानी गवर्नमेंट कॉन्शियसली डिसाइड नहीं करती कि मुझे एक्सपेंडिचर बढ़ाना है या रेवेन्यू कम करना है, ये खुद से डिसाइड नहीं होता, ये ऑटोमेटिकली इकोनॉमी खुद डिसाइड करती है कि कैसी सिस्टम होनी चाहिए, कैसा सिस्टम होना चाहिए, कैसे। फॉर एग्जाम्पल ये ऑटोमेटिक FISCAL POLICY में ऑटोमेटिक स्टेबलाइजर का क्या कॉन्सेप्ट है। अब देखिए <clears throat> इन्फ्लेशन का चैप्टर याद है? अब देखो जब इन्फ्लेशन होती है, मुझे बताओ what is the effect of inflation on the nominal income?
नॉमिनल इनकम बढ़ जाता है। What is the effect of inflation on taxes? Indirect taxes and direct taxes, बताइए। What is the effect of inflation on taxes? बढ़ जाता है, कौन सा वाला बढ़ता है? डायरेक्ट बढ़ता है, इनडायरेक्ट कम होता है? नो, दोनों ही बढ़ते हैं, दोनों बढ़ते हैं ना। डायरेक्ट टैक्सेस और इनडायरेक्ट टैक्सेस दोनों बढ़ते हैं। क्यों? क्योंकि इनडायरेक्ट टैक्सेस क्या है? It is imposed ad valorem, यानी ये प्रोडक्ट के प्राइस पे पड़ता है ना। अगर मेरा हाइड एंड सीक बिस्किट पच्चीस रुपए का था, उस पे मैं एक रुपए का टैक्स देता था, अब मेरा यही हाइड एंड सीक बिस्किट पैंतीस रुपए का हो गया तो मुझे डेढ़ रुपए का टैक्स भरना है। ये क्या है? ये एड वैलरम टैक्स है, ये वैल्यू पे पड़ता है, है ना। तो ये इनडायरेक्ट टैक्सेस हमारे एड वैलरम है ना, प्राइस पे पड़ते हैं ना टैक्सेस, तो जितना ज़्यादा प्राइस होगा उतना ज़्यादा टैक्स होगा। ऐसे ही डायरेक्ट टैक्सेस कैसे बढ़ते हैं इन्फ्लेशन की वजह से? अगर आपका इनकम टैक्स है और आप एग्जेम्प्टेड स्लैब में थे, यानी आपका इनकम दो लाख फोर्टी नाइन थाउजेंड का था, तो आप एग्जेम्प्टेड थे। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, आप एग्जेम्प्टेड थे, आपको इनकम टैक्स नहीं पड़ता। लेकिन जैसे ही आपकी इन्फ्लेशन हुई, आपका नॉमिनल इनकम बढ़ गया, अब आप आ गए दो लाख इक्यानवे हज़ार में, अब आप पे इनकम टैक्स पड़ेगा क्योंकि ढाई लाख की स्लैब में आ गए ना आप, अब दस परसेंट का टैक्स देना है। फाइन। अब बताइए इससे क्या होगा? इकोनॉमी में इन्फ्लेशन है, ठीक है, इकोनॉमी में क्या है? इन्फ्लेशन है। इन्फ्लेशन की वजह से नॉमिनल इनकम, लोगों का इनकम बढ़ा, महँगाई है ना। अब देखिए FISCAL POLICY डिसाइड नहीं होगी, ये ऑटोमेटिकली डिसाइड होगी, गवर्नमेंट डिसाइड नहीं करेगी। इन्फ्लेशन हो गई, अब इन्फ्लेशन को कम करना है, कैसे? ऑटोमेटिकली कम हो जाएगी। कैसे? फॉर एग्जाम्पल इन्फ्लेशन होगी, इन्फ्लेशन की वजह से नॉमिनल इनकम बढ़ गया लोगों का, नॉमिनल इनकम जब बढ़ गया वो ज़्यादा टैक्सेस दे रहे हैं ना, वो ज़्यादा टैक्सेस दे रहे हैं। जब ज़्यादा टैक्सेस देंगे उनके पास कम पैसा रहेगा, कम पैसा तो कम डिमांड, कम डिमांड तो प्राइसेस, तो इन्फ्लेशन ज़्यादा थी ना, यहाँ से कम हो गई, इसको हम कहते हैं फिस्कल ड्रैग। क्या कहते हैं? फिस्कल ड्रैग, यानी inflation induced taxes bring down the prices, ठीक है, इसको हम बोलते हैं fiscal drag, they drag down the prices. ये खुद से ऑटोमेटिकली डिसाइड होता है, गवर्नमेंट डिसाइड नहीं करती, ठीक है।
सेंट्रल बैंक मॉनेटरी पॉलिसी करते हैं यूज जब हम जब हमें इन्फ्लेशन होती है तो खुद कहाँ होती है?
हम्म, हाँ, तो ये FISCAL POLICY है ना, मॉनेटरी पॉलिसी तो अलग चीज़ है, वो तो पढ़ लिया। ये FISCAL POLICY ऑटोमेटिकली डिसाइड होती है। सेंट्रल बैंक, ये गवर्नमेंट की पॉलिसी की बात कर रहे हैं। सेंट्रल बैंक क्या करेगा वो तो ऑलरेडी हमने देखा, वो क्या करेगा इन्फ्लेशन के टाइम। मैं बोल रहा हूं कि FISCAL POLICY में एक तो डिस्क्रिशनरी FISCAL POLICY खुद से डिसाइड कर सकते हो, दूसरा अगर आप नहीं भी डिसाइड करोगे FISCAL POLICY ऑटोमेटिकली डिसाइड हो जाती है, ऑटोमेटिक स्टेबलाइजर के तहत। समझ आ रहा है? क्वेश्चन है तो पूछो, मैं रिपीट करूंगा। ओके, लिखिए थोड़ा फिस्कल ड्रैग के बारे में।
When the economy, अच्छा क्या मैं कह सकता हूं फिस्कल ड्रैग में, फिस्कल ड्रैग में जब गवर्नमेंट, सॉरी, फिस्कल ड्रैग में जब, अ, इन्फ्लेशन होती है वो खुद नीचे आती है। क्यों? क्योंकि टैक्सेस बढ़ जाते हैं, लेकिन टैक्स बढ़ते तो है, टैक्स की रेट नहीं बढ़ती है। समझ रहे हो? क्या गवर्नमेंट ने टैक्स की रेट बढ़ाई? लोगों का इनकम बढ़ने से खुद टैक्सेस बढ़ गए ना, तो टैक्स कलेक्शन बढ़ता है लेकिन टैक्सेस की रेट नहीं बढ़ती। टैक्सेस की रेट अगर बढ़ती तो वो गवर्नमेंट डिसाइड करती कि रेट बढ़ानी है, वो डिस्क्रिशनरी FISCAL POLICY होती। यहां पे टैक्स की रेट नहीं बढ़ी, लोगों के इनकम बढ़ने से टैक्सेस खुद बढ़ गए। समझ रहे हो? ओके, तो मैंने मेजॉरिटी तो आपको नोट्स में दे दिया है, ठीक है। ये इंट्रोडक्शन बस फिस्कल ड्रैग उसमें नहीं है, वो डालो इसमें। When the economy experiences inflation, when the economy experiences inflation, there are automatic stabilizers that come up. Automatic stabilizers come up. One of them is fiscal drag. One of them is fiscal drag. The sequence is as follows. The sequence is as follows. When there is inflation, because of rising demand, because of rising demand, wages go up. ये कौन सी वेजेस है? नॉमिनल या रियल? नॉमिनल, ब्रैकेट में नॉमिनल। रियल वेजेस का क्या होता है इन्फ्लेशन की वजह से? हाँ आप बोलेंगे, श्श, क्या नाम है? सुरैया, बताओ रियल वेजेस का क्या होता है इन्फ्लेशन की वजह से? क्या
नहीं है कम कम
नहीं है? क्यों नहीं है? Wages go up. Those with higher wages, those with higher wages pay higher direct taxes. Those with higher wages pay direct, higher direct taxes.
Comma, disposable income comes down, disposable income comes down. Disposable income क्या गो? क्या बात, आ-, आप लोगों को क्या हो गया ये? ये आप ऐसे ही थे या, या मुझे कुछ, मैं ही थोड़ा चेंज हो गया हूँ? हाँ, क्या हो गया डिस्पोजेबल?
बहुत टाइम बाद पढ़ा नजर नहीं मारी।
नजर नहीं मारी, मारना नहीं चाहिए। पर देखो, आप जब इनकम होता है आपका, उसमें जब आप टैक्सेस भरते हो तो बचता जो है वो डिस्पोजेबल इनकम होता है, समझ गए? तो आपका इनकम है दो लाख रुपए का, टैक्सेस भरे तीस हज़ार रुपए के, तो बचा कितना? एक लाख सत्तर हज़ार। ये डिस्पोजेबल इनकम है, ये आप खर्चा कर सकते हो। समझ आया? ये टोटल इनकम, ये डिस्पोजेबल इनकम, समझ आ रहा है? लिखो, disposable income comes down, demand moderates and so do prices. Demand moderates and so do moderates and so do prices. समझ आ रहा है? Demand moderates and so do prices. देखो, अगर आप जवाब नहीं दोगे ना, आपका एक एक टॉपिक नीचे कै-, कैंसिल हो रहा है, ठीक है? I swear, मुझे फिस्कल क्लिफ पढ़ाना था बट आपको नहीं समझ आएगा अगर आप जवाब नहीं दो, तो मैं छोड़ रहा हूँ वो टॉपिक। <clears throat> अब पहला दिन क्या करेगा भाई?
फिर कल से नहीं होगा।
FISCAL POLICY समझ आया? थोड़ा इंट्रोडक्शन दे रहा हूं मैं, अभी मैं कुछ नहीं पढ़ा है मैंने, तो इंट्रोडक्शन दे रहा हूं, ठीक है। तो दो दो टाइप की पॉलिसीज है। पहले क्या होता है? एक्सपेंशनरी FISCAL POLICY, जिसमें आप क्या करेंगे? खर्चा ज्यादा और रेवेन्यू कम होगा। दूसरा कॉन्ट्रैक्शनरी FISCAL POLICY, रेवेन्यू ज्यादा खर्चा कम। उसके बाद there is discretionary FISCAL POLICY, जब आप खुद डिसाइड करते हैं कि क्या करना है। दूसरा automatic built in FISCAL POLICY, जिसमें खुद ही ऑटोमेटिक स्टेबलाइजर्स काम करते हैं, जैसे फिस्कल ड्रैग। ओके, अब हम देखेंगे the components of FISCAL POLICY, या precisely we call it the budget. अब FISCAL POLICY यानी गवर्नमेंट की क्या पॉलिसी है, डिस्क्रिशनरी की बात करेंगे अब, ठीक है। ऑटोमेटिक की तो बात ही नहीं करनी क्योंकि वो खुद ही हो जाता है। अब हम डिस्क्रिशनरी की बात कर रहे हैं, तो डिस्क्रिशनरी FISCAL POLICY में गवर्नमेंट की पॉलिसी किस तरीके की है, कब मालूम पड़ता है? जब गवर्नमेंट का क्या आता है? बजट आता है। तो हर साल गवर्नमेंट का बजट आता है, बजट में ही समझ आ जाती है बात कि गवर्नमेंट क्या करने जा रही है। और ये बजट जब आता है, आमतौर पर हमें फ़र्क नहीं पड़ता, हम देखते भी नहीं बजट की स्पीच की क्या क्या किया उन्होंने, पर ये याद रखना जैसा बजट आएगा वैसे आपकी ज़िंदगी पर असर पड़ेगा। तो ये समझना इंपॉर्टेंट है बजट में क्या क्या चीज़ें होती है, ठीक है ना। तो बजट में ही हम देखते हैं कि गवर्नमेंट की पॉलिसी किस तरीके की है, समझा। इसको हम पब्लिक फाइनेंस भी कहते हैं। पब्लिक यानी गवर्नमेंट, पब्लिक यानी गवर्नमेंट और फाइनेंस यानी गवर्नमेंट का किस तरीके से फाइनेंस जनरेट होगा, पैसा जनरेट होगा, कैसे खर्च होगा, ये पब्लिक फाइनेंस का हिस्सा है। इसको हम पब्लिक ECONOMICS में पढ़ते हैं, ठीक है ना। अब बजट असल में है क्या? बजट को सिंपली हम कहते हैं, जैसे कि आर्टिकल 112 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है कि हर साल गवर्नमेंट को एक एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट देनी होती है। एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, एनुअल ये नहीं है नोट्स पे, इसलिए जो, जो भी मैं बोल रहा हूँ वो खुद से लिखो। Annual financial statement, article 112 of the Indian constitution. और इसी 112 आर्टिकल में लिखा है कि हर साल गवर्नमेंट को क्या लेकर आना है, अपना बजट, अपनी एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट देनी है कि हमने, हम आने वाले साल में, देखिए बजट क्या है, ये दो चीजें होती है। सपोज हम लिखते, इंडिया का फाइनेंशियल ईयर कौन सा है, फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च। कुछ बच्चे कहते हैं सर थर्टी फर्स्ट मार्च से एक अप्रैल है इंडिया का फाइनेंशियल ईयर, ये तो एक दिन आता है ना, एक दिन का फाइनेंशियल, उसका उल्टा है। तो first April of 2021 to thirty first March of 2022, समझ आ रहा है? इसीलिए हम हमेशा लिखते हैं फाइनेंशियल ईयर 2021-22, समझा? बिकॉज ये एक साल से दूसरे साल तक जाता है। अब हम देख रहे हैं देखिए बजट का क्या मतलब होता है और इकोनॉमिक सर्वे का क्या मतलब होता है। बजट होता है आपका कि आने वाले साल में, आने वाले साल में गवर्नमेंट क्या करने जा रही है, उसकी एक एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट आती है कि हम इस साल में फर्स्ट अप्रैल से अगले साल के 31 मार्च तक क्या-क्या करने जा रहे हैं, हम कितना पैसा निकालेंगे इकोनॉमी से, कितना पैसा खर्च करेंगे। साथ में ये भी बोलना है कितना डेफिसिट कर रहे हैं, ये भी बोलना है किस में डेफिसिट कर रहे हैं, हेल्थ में कितना डाल रहे हैं, एग्रीकल्चर में कितना डाल रहे हैं, इंडस्ट्री कितनी खोलेंगे। ये भी बताना है कि पैसा जो जनरेट करेंगे वो कहाँ से जनरेट करेंगे, टैक्सेस बढ़ाएंगे, सेस बढ़ाएंगे, सरचार्ज बढ़ाएंगे। ये भी बोलना है कि डिसइन्वेस्टमेंट करेंगे। जैसे परसों बोला ना, पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस को गवर्नमेंट बड़े-बड़े बैंक्स को बेचना चाहती है, बड़ी-बड़ी कंपनीज को बेचना चाहती है। क्यों? क्योंकि पैसा नहीं है, उसको बेचकर पैसा लेकर आएगी गवर्नमेंट। जैसे परसों चाचा ने क्या बोला, the government has no business to be in business, कि हम जो बिजनेस कर रहे थे, हमारी अपनी अपनी कंपनीज थी, पब्लिक सेक्टर बैंक्स थे, पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस थे, हम ये बिजनेस करते थे। चाचा बोलते हैं कि गवर्नमेंट का काम बिजनेस करना नहीं होता। ये वेलफेयर ECONOMICS में होता है कि गवर्नमेंट का काम बिजनेस करना नहीं होता, गवर्नमेंट का काम वेलफेयर करना होता है। तो आप जो ये एसआरटीसी देख रहे हो, आप एसआरटीसी की बस में चढ़ेंगे, आपको पैसा लेंगे ना, वो टिकट तो लेंगे। आप इंडियन एयरलाइंस की, अ, चढ़ेंगे, जो गवर्नमेंट की एयरलाइन है उसमें चढ़िए आप, उसमें भी पैसा आपको टिकट देनी पड़ेगी, है ना।
ये क्या है? गवर्नमेंट बिजनेस कर रही है। आप इंडियन ऑयल, अ, ख-, खरीद रहे हैं, वो बिजनेस है गवर्नमेंट का। आप, आप, अ, यहाँ पर एसबीआई में, अ, अ, यू नो लोन ले रहे हैं एसबीआई से, एसबीआई आपसे इंटर-, इंटरेस्ट चार्ज करता है, एसबीआई बिजनेस कर रहा है, वो स्टेट बैंक है, ठीक है। ऐसे ही, अ, आरबीआई बिजनेस करता है। तो ये सारे पैसा कमाते हैं। तो हमारा चाचा बोलता है कि गवर्नमेंट का काम बिजनेस करना नहीं होता, इसीलिए हम ये बेचेंगे। तो इसको हम कहते हैं डिसइन्वेस्टमेंट, जब आप पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस को बेच देते हैं, वहाँ से पैसा जनरेट करते हैं। ये भी आपको बोलना पड़ता है कि हम कितना पैसा जनरेट करेंगे अपने, अपने कंपनीज को बेचकर। ये सारा डिसाइड करना है कि आने वाले सा-, साल में क्या-क्या होगा, पहले ही बोलना पड़ता है, ठीक है। और पिछले साल में क्या किया वो आता है इकोनॉमिक सर्वे में, कि पिछले साल में आपने क्या कारनामे किए, ठीक है। तो पिछले साल में जो भी कारनामे हुए हैं वो आपको कब मिलेगा? जब उ-, उस साल का इकोनॉमिक सर्वे आएगा। और आने साल में, आने सा-, आने वाले साल में क्या करना है वो कौन देगा? The annual financial statement, यानी बजट, ठीक है। समझ आओ? ओके, लिखिए थोड़ा सा। The entire budget exercise, the entire budget exercise with all the policies, with all the policies is the core of the fiscal policy, is the core of the fiscal policy. Article 112 of the Indian Constitution talks of, talks of the revenue and expenditure, the revenue and expenditure of the government, and lays in the foundation, lays in the foundation for the annual financial statement, lays in the foundation for the annual financial statement. <clears throat>
सर इसमें चेंजेस हो सकते हैं बजट में?
मतलब
अगर बजट बनाया हमने नेक्स्ट ईयर के लिए तो इसमें कुछ चेंजेस हो सकते हैं बीच में या फिक्स्ड है?
इसमें चेंजेस नहीं होती है, लेकिन आप मतलब जो आपने ऑलरेडी डिसाइड किया ना बड़े-बड़े पैरामीटर्स, जैसे आपने बोला कि हम इतना इतना करने वाले हैं, सपोज आपने बोला कि हम हेल्थ में 100 करोड़ रुपए डालेंगे, तो वो 100 करोड़ रुपए डाल, डाल, डालने हैं आपको, आप एक्स्ट्रा डाल, डालते हो हमेशा। तो बजट के जो टारगेट्स होते हैं वो हम हर साल ब्रीच करते हैं। तो ऐसा नहीं है कि 100 करोड़ बोला है तो 100 करोड़ ही डालना पड़ेगा, ज़रूरी नहीं है, आप ज़्यादा ही डालते हैं हमेशा। तो पिछले बार ही हमने थ्री, थ्री परसेंट का फिस्कल डेफिसिट टारगेट किया था कि हम इतना करेंगे एक्स्ट्रा खर्चा, लेकिन हमने 6.8% का खर्चा किया। तो ये ज़रूरी नहीं कि आपको उसी हिसाब से चलना है, इसीलिए इसके अलग-अलग एस्टिमेट्स होते हैं। मैं पढ़ाऊँगा ना वहाँ आपको क्लियर हो जाएगा। तो बजट कौन से आर्टिकल के तहत आता है? आर्टिकल 112। <clears throat> बजट को समझेंगे। अब देखिए, बजट के अंदर दो चीज़ें होती है। बड़ा सा पेज लो और जैसे मैं बना रहा हूं बिल्कुल वैसे ही बनाओ। बजट के अंदर दो अकाउंट्स होते हैं, टू अकाउंट्स। ऐसे बनाओ, ऐसे। हम्म। ये टेबल आप याद करो, इसमें कोई भी क्वेश्चन मिस नहीं होगा। फिर ये टेबल याद करना है, याद भी क्या करना है, खुद याद हो जाएगा। सबसे पहला अकाउंट होता है जिसको हम कहते हैं <clears throat> द रेवेन्यू अकाउंट, रेवेन्यू अकाउंट। दूसरा होता है capital account. Revenue account and capital account. Revenue account के अंदर दो चीजें होती हैं और कैपिटल अकाउंट के अंदर भी दो चीजें होती हैं।
अब देखिए मतलब क्या है इसका, <clears throat> गवर्नमेंट को क्या डिसाइड करना है बजट में? खर्चा और आमदनी, ठीक है ना, खर्चा और आमदनी। असल में हम इसको आमदनी, आमदनी का इंग्लिश वर्ड क्या है मैडम? इनकम, है ना, या अर्निंग कह सकते हैं। बजट में असल में खर्चा और अर्निंग नहीं होती, बजट में होता है खर्चा और रिसिप्ट। क्या होता है? क्योंकि हर एक गवर्नमेंट के पास जो पैसा आता है उसमें से हर एक चीज़ गवर्नमेंट की अर्निंग नहीं होती है, उसमें से कुछ पैसा अलग तरीके से आता है, ठीक है। सपोज गवर्नमेंट ने कुछ चीज़ें अपनी सपोज प्रोडक्शन करके कुछ चीज़ें बेची, गवर्नमेंट ने सर्विस आपको बेची, जब गवर्नमेंट आपको एसआरटीसी बस की सर्विस दे रही है, गवर्नमेंट उससे पैसा कमाती है, है ना, ये गवर्नमेंट की अर्निंग हो गई। लेकिन गवर्नमेंट को, अ, सपोज गवर्नमेंट को पैसा चाहिए 20 करोड़ रुपए और उनको नहीं मिल रहा, अपनी अर्निंग से नहीं मिल रहा 20 करोड़ रुपए, वो बोरो करते हैं, वो लोन लेते हैं। क्या लोन गवर्नमेंट की अर्निंग है? लेकिन गवर्नमेंट तक तो पैसा पहुंचता है ना, ये गवर्नमेंट का रिसिप्ट है। क्या है? रिसिप्ट, यानी कितना पैसा रिसीव किया, कितना पैसा बाहर भेजा, सिंपली, ठीक है। अब ये जो गवर्नमेंट की रिसिप्ट्स है और गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर है, ये दो अकाउंट्स में होता है, एक रेवेन्यू अकाउंट और एक कैपिटल अकाउंट। रेवेन्यू अकाउंट क्या वो? रेवेन्यू अकाउंट होता है जो गवर्नमेंट का डे टू डे एक्सपेंडिचर होता है, बार बार सैलरीज देनी है, ये एक्सपेंडिचर है ना, इंटरेस्ट देना है, ये बार बार देना होता है, हर साल देना होता है, ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। दूसरा हो गया कैपिटल एक्सपेंडिचर, जो आमतौर पर जिसमें हम एसेट्स क्रिएट करते हैं, है ना, ये तो पता ही है आपको, उसमें क्या बोलना है, सर ने पढ़ाया होगा ये, है ना। तो revenue account and capital account. तो रेवेन्यू अकाउंट में हम दो चीजें देखेंगे। अब एक है revenue account, day to day खर्चा और डे टू डे आमदनी। डे टू डे कितना खर्चा हो रहा है और डे टू डे कितना पैसा रिसीव कर रहे हो, आमदनी नहीं, कितना पैसा रिसीव हो रहा है। तो हम इसमें कह सकते हैं, एक तो इसमें होगा रेवेन्यू रिसिप्ट और एक क्या होगा revenue expenditure. Revenue receipt and revenue expenditure, है कि नहीं। दूसरा क्या है, जो कैपिटल रेवेन्यू और कैपिटल, कैपिटल रिसिप्ट और कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है, long term expenditure, long term receipt, जिससे कुछ एसेट क्रिएशन हो। ओके, अब बताइए रेवेन्यू रिसिप्ट की बात करते हैं। ये रेवेन्यू रिसिप्ट है, यहाँ पे रेवेन्यू रिसिप्ट वो रिसिप्ट है जो पैसा government day to day basis पे रिसीव करती है। कैसे करती होगी? टैक्सेस से। ये पढ़ा है सर ने? ओके, ये नहीं, उनको कहाँ पढ़ाना है। एक क्या है रेवेन्यू रिसिप्ट, यानी जैसे टैक्स इनकम होता है गवर्नमेंट का, टैक्सेस तो कंटिन्यूअसली हर दिन आते हैं ना, तो टैक्सेस, टैक्स, तो इसको हम क्या बोलते हैं? टैक्स रेवेन्यू रिसिप्ट। समझ आ रहा है? दूसरा क्या होता है? नॉन टैक्स। गवर्नमेंट का इनकम एक और होता है, वो क्या होता है? नॉन टैक्स लेवल का, नॉन टैक्स। मैं अभी बताऊंगा इसमें क्या क्या चीजें हैं, tax and non tax. Taxes में we already know there are two things, Direct taxes and इस पे आ रहा है ये अ, वसीम, इस पर direct taxes and indirect taxes है कि नहीं? डायरेक्ट टैक्स इनडायरेक्ट टैक्स में एक ही डिफरेंस है। डायरेक्ट टैक्स में tax incidence and tax impact is on the same person, indirect में we can shift the burden, है ना? We already know that. Direct taxes में you already know there is income tax, income tax, there is corporate tax, there is security transaction tax, etcetera. These are some direct taxes. बताइए गवर्नमेंट को सबसे ज्यादा टैक्स रेवेन्यू रिसिप्ट कहां से आता होगा? कॉर्पोरेट टैक्स, ठीक है, कॉर्पोरेट टैक्स सबसे ज्यादा, ओके। सबसे कम सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स। यहां पे इनडायरेक्ट टैक्सेस में we already know there is goods and services tax, there is customs duty etcetera, है तो बहुत सारे, बट गवर्नमेंट को सबसे ज्यादा इनकम जीएसटी से आता है। समझ आ रहा है? This is the tax income of the government. ये टैक्सेस रेवेन्यू रिसिप्ट का हिस्सा है, डे, डेली आता है। दूसरा क्या है? Non tax. नॉन टैक्स के अंदर क्या क्या चीजें हैं भाई? मैं ये रब करूं, अब हम देखेंगे नॉन टैक्स इनकम। ये गवर्नमेंट का इनकम ही है, गवर्नमेंट की रिसिप्ट ही होती है, लेकिन गवर्नमेंट इसको टैक्स के बेसिस पे नहीं कमाती, बल्कि ये नॉन टैक्स होता है। जैसे मैं अगर कहूँगा गवर्नमेंट ने किसी पे, नो, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स होते हैं ना, यहाँ से अब बाहर गाड़ी दो मिनट लगाओ तो आपके फाइन पड़ेगा ना, वो फाइन जो होता है वो गवर्नमेंट का टैक्स, लेकिन गवर्नमेंट का इनकम है, है ना, वो नॉन टैक्स इनकम है। समझ आ गया? तो इसमें कौन कौन सी चीज़ें हैं? सबसे पहले there is, uh, sale of goods and services, non tax income. There is profits and dividends, profits and dividends from PSUs. There is interest received on loans. There is There is grants from abroad, fines, etcetera. All this is the non tax revenue receipt. इसका क्या क्या मतलब है? Government <clears throat> suppose Indian oil industry है, उसमें गवर्नमेंट ने ऑयल इंपोर्ट किया, उसको रिफाइन करके पेट्रोल बेच रही है, ठीक है। फिर पेट्रोल खरीदते हैं, जो पेट्रोल पंप वाले होते हैं वो प्राइवेट होते हैं, वो खरीदते हैं गवर्नमेंट से ये ऑयल। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, ऑयल को बेचा और ये बेचकर गवर्नमेंट को पैसा मिला, है ना। तो सेल ऑफ गुड्स, तो गवर्नमेंट आए दिन is a biggest enterprise, है ना, बड़े बड़े गुड्स प्रोड्यूस करती है, तो उनकी सेल पर गवर्नमेंट को पैसा मिलता है। That is a non tax income. ऐसी गवर्नमेंट सर्विस भी आपको देती है, है ना। जैसे गवर्नमेंट ने for example, you know now is a time जब हम आज के ज़माने में हम हवा को बेच रहे हैं, हम एनवायरनमेंट को बेच रहे हैं, हम इंसान के टाइम को बेच रहे हैं, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं यूट्यूब पे ऐड देता हूँ और यूट्यूब का ऐड में असल में जब यूट्यूब को मैं पैसे देता हूँ, सपोज एक ऐड मैंने हज़ार रुपये का दिया, तो फैलाओ तुम यूट्यूब पे इसको, तो वो पैसे मैं असल में किसको दे रहा हूँ? मैं यूट्यूब को पैसे तो दे रहा हूँ, लेकिन यूट्यूब उस पैसे का करता क्या है? वो किस में, किस, किस चीज़ के पैसे कमाता है? वो लोगों के अटेंशन का पैसे कमाता है। लोगों, लोगों का अटेंशन जब दिखेगा, ऐड जब मिलेगा, उसके पैसे कमाता है। यानी हम लोगों का अटेंशन बेच रहे हैं, हम हवा बेच रहे हैं, हम वेव्स बेच रहे हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में हम, अ, you know spectrum का ऑक्शन करते हैं, है ना। ये सब क्या है? आप हवा को बेच रहे हो। अभी अगर दिल्ली में आप जाएंगे, दिल्ली में जब समर आता है, पोल्यूशन जब बहुत हो जाता है वहाँ, उसकी वजह से वहाँ पर अब you know there is an increasing trend, वहाँ पर अब रेस्टोरेंट्स बन रहे हैं जहाँ पर आपको खाना वाना कुछ नहीं है, सिर्फ जाके बैठना है। बैठना क्यों है? क्योंकि वो आपको फ्रेश ऑक्सीजन देते हैं। आठ सौ रुपये में एक घंटे का वहाँ आपको स्टे मिलेगा और वहाँ बहुत अच्छा you know you feel, आपके लंग्स बड़े फ्रेश हो जाते हैं। को पता नहीं भाई, तुम पहलगाम में बैठो तुम्हें समझ आएगा कि फ्रेश क्या होता है, ठीक है। बट वहाँ पर लोग जाते हैं, हमारे जहाँ पर मैं रहता हूँ वहाँ पर बनाए हैं उन्होंने, एक थर्ड फ्लोर में है, वो बड़ी सी जगह है, सोफे वोफे होते हैं, बस लोग आते हैं, बस हवा लेते हैं। अब हवा बेच रहे हो अभी आप, ठीक है। ऐसे ही हम स्पेक्ट्रम का ऑक्शन करते हैं, जैसे आपका जियो है, जियो आपको, अ, सर्विसेज देता है, तो ये सर्विसेज जिस फ्रीक्वेंसी पे जियो देता है वो फ्रीक्वेंसी उसने खरीदी होती है गवर्नमेंट से, तो गवर्नमेंट उसको बेच कर पैसा कमाती है। तो वो क्या है? Sale of goods and services. तो गवर्नमेंट के पास बहुत सारे गुड्स एंड सर्विसेज होती है जिसको बेच कर गवर्नमेंट पैसा आए दिन कमाती है। That is a non tax revenue रिसिप्ट। ओके, ऐसे ही गवर्नमेंट की बहुत सारी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स होती है, गवर्नमेंट की कंपनीज होती है, है ना। गवर्नमेंट का बैंक है, बैंक है जैसे एसबीआई है, तो वो गवर्नमेंट का पब्लिक सेक्टर बैंक है। ऐसे बहुत सारे पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं, बिल्कुल ऐसे ही जैसे गवर्नमेंट की, अ, अ, नो, अ, ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर में उनकी कंपनीज है, इंडियन रेलवेज में इंडियन रेलवेज है, वो भी पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज है। तो इन सबसे गवर्नमेंट पैसा कमाती है, वो उसके प्रॉफिट्स होते हैं जो उनको पी एस यूज देती है। सपोज किसी पब्लिक सपोज एस बी आई ने, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने 100 करोड़ रुपए का प्रॉफिट कमाया, उसमें से 100 करोड़ रुपए तो पहले जाएगा आपका जो यू नो सैलरीज वैलरीज जाएंगी जो लोग आपने एम्प्लॉय किए हैं, फाइनली फिर जो बचेगा आपका प्रॉफिट वो गवर्नमेंट ले जाती है, है ना। तो गवर्नमेंट का प्रॉफिट आता है, ये वो भी गवर्नमेंट का इनकम है, लेकिन वो टैक्स के जरिए वो नॉन टैक्स होता है। ऐसे ही गवर्नमेंट लोन्स भी देती है, खासकर स्टेट गवर्नमेंट्स को। तो गवर्नमेंट ने जेके गवर्नमेंट को लोन दिया, सेंट्रल गवर्नमेंट ने जेके गवर्नमेंट को लोन दिया, और जेके गवर्नमेंट को हर साल हर महीने जब भी डिसाइड होगा उस पर इंटरेस्ट देते रहना है सेंट्रल गवर्नमेंट को। तो सेंट्रल गवर्नमेंट को कंटिन्यूसली इनकम आ रहा है, इंटरेस्ट जो उन्होंने, जो उन्होंने लोन प्रोवाइड किया है स्टेट गवर्नमेंट्स को, उस पर वो कंटिन्यूसली क्या कमा रहे हैं, इंटरेस्ट कमा रहे हैं। समझ आ रहा है? उसके बाद ग्रांट्स फ्रॉम अब्रॉड, जैसे, अ, गवर्नमेंट बाहर से ग्रांट्स भी लेकर आती है, यू नो, बाहर से उनको पैसा मिलता है एज अ गुडविल जेस्चर। हालांकि इंडिया अब उतने ग्रांट्स नहीं लेता जितने कि देता है, ऑलरेडी मैंने बोला है, लेकिन ग्रांट्स जो मिलते हैं, जैसे पाकिस्तान का सबसे ज़्यादा ग्रांट्स लेता है क्योंकि they are in financial crisis right now, तो पाकिस्तान ने चाइना से ग्रांट लिया, पाकिस्तान ने टर्की से ग्रांट लिया, उन्होंने अरब से ग्रांट लिया, तो वो सारे क्या है, वो गवर्नमेंट का नॉन टैक्स रेवेन्यू रिसिप्ट है। समझ आ? समझ आ? ओके, ये इसी ऑर्डर में है। सबसे ज़्यादा गवर्नमेंट का नॉन टैक्स रेवेन्यू रिसिप्ट कहाँ से मिलता है उसको? Sale of goods and services. सबसे कम ग्रांट्स एंड फाइन्स। समझ आ? रब करूं?
Sir interest received इसी में आएगा जो लोन है, क्योंकि यहाँ पे।